हेलो दोस्तों, मैं विवेकानंद लेट्स स्टडी इंडिया के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो बच्चों, हम लोग haloalkane और हेलो एरीन के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो लास्ट जो पिछला हम लोग का लेक्चर था उसमें हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, physical property of haloalkane, यानी haloalkane का भौतिक गुण, इनका कलर क्या होता है, स्मेल क्या होता है, ये पानी में घुलते हैं कि नहीं घुलते हैं, ये सब हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो आज हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं haloalkane का रासायनिक गुण। आखिर सर वो क्या-क्या रासायनिक गुण होता है haloalkane का, जो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले एक एक को समझाओ। तो सबसे पहले हम लोग बेटा यहाँ पर क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे और किस तरीके से करेंगे यहाँ पर देखेंगे, समझेंगे एक एक बात को। तो सबसे पहला यहाँ पे हम लोग देखते हैं reaction of haloalkane. Haloalkane का reaction देखेंगे, इसका हम लोग reaction देखने वाले हैं। अब haloalkane में हम लोग कौन-कौन सा reaction देखने वाले हैं बेटा, सबसे पहले इसको डिस्कस करना जरूरी है। इनमें कौन-कौन सा reaction हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहला जो इसमें हम लोग reaction देखने वाले हैं वो कौन सा reaction है, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग समझते हैं। सबसे पहला reaction यहाँ पे, पहला वाला जो reaction हम लोगों का यहाँ पे होगा ये होगा substitution reaction. अब बेसिकली जो substitution reaction होता है इसको बोलते हैं प्रतिस्थापन अभिक्रिया। प्रतिस्थापन अभिक्रिया ये हम लोग का होता है substitution reaction. अब बेसिकली substitution reaction में यहां पर भी हम लोग जो पढ़ेंगे इसे शॉर्ट में एसएन reaction लिखते हैं। क्या लिखते हैं, एसएन reaction लिखते हैं। इसको ध्यान देना है, ये इसको ऐसे लिखते हैं। तो ये अपना पहला reaction हो गया। दूसरा वाला जो होता है वो होता है यहां पर कुछ इस तरीके से elimination reaction. Elimination reaction. अब बेसिकली elimination reaction को क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं विलोपन अभिक्रिया। क्या कहते हैं, विलोपन अभिक्रिया, ये बोला करते हैं। और जो थर्ड होता है इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं reaction with, reaction with metal, reaction with metal यानी धातु के साथ reaction. तो टोटल यहाँ पे ये तीन reaction हम लोग क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहला जो हम लोग reaction देखने वाले हैं वो कौन सा देखेंगे, substitution reaction, जिसको एसएन reaction भी कहते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं substitution reaction पे और देखते हैं substitution reaction होता क्या है बेसिकली और किस तरीके से इसके बारे में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर बेटा एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करने वाले हैं।
तो कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पर एक बात को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला हेडिंग अपने कॉपी में जो लगेगा हम लोगों का वो होगा substitution reaction. Substitution reaction जिसे शॉर्ट में एसएन reaction कहते हैं। अब एसएन reaction जो होता है ये किस तरीके से होता है, सबसे पहले हमको ये समझना है। अब यहाँ पर एसएन में क्या होता है, एस का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन यानी प्रतिस्थापन, और एन का मतलब होता है न्यूक्लियोफाइल। अब न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, छोटा सा ये समझने वाला बात है। तो सबसे पहले इसको समझते हैं कि बेसिकली न्यूक्लियोफाइल होता क्या है। तो अगर हम बात करें न्यूक्लियोफाइल के बारे में, यहाँ पर बेटा किसके बारे में बात करें, हम अगर बात करें न्यूक्लियोफाइल के बारे में तो किस तरीके से न्यूक्लियोफाइल को समझेंगे। न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं ये क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर यह समझने वाली बात है। अब इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज का मतलब होता है जिनके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है। क्या होता है, जिनके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है वो हमारे इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होते हैं। मतलब इलेक्ट्रॉन उनके पास ज्यादा है तो वो कहां पे जुड़ना पसंद करेंगे, जहां पे इलेक्ट्रॉन कम होगा, और जहां पे इलेक्ट्रॉन कम होगा वहीं पर ये जाकर के ऐसे जुड़ जाएंगे। तो ये बेसिकली हमारा कौन सा होगा, एसएन होगा। अब सर एग्जाम्पल से समझते हैं, तो किस तरीके से एग्जाम्पल के साथ में समझेंगे। सबसे पहले तो यहां पर ये देखते हैं, जैसे मान लो मेरे पास यहां पे क्या है, यहां पर ये कार्बन है, यहां पर कोई हैलोजन लगा देते हैं। अब यहां पर क्या होता है कि जो हैलोजन वाला बॉन्ड है ये पोलर नेचर का होता है। कौन से नेचर का होता है, पोलर नेचर का होता है। पोलर नेचर का होगा तो इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये इलेक्ट्रॉन इस पे शिफ्ट होंगे, तो हैलोजन पे नेगेटिव और कार्बन पे कौन सा चार्ज आएगा सर, पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्योंकि हम लोगों ने सीख रखा है, आपने बताया था कि कार्बन हैलोजन बॉन्ड जो होता है haloalkane में पोलर नेचर का होता है। फिर अब यहाँ पे क्या होगा, सामने कोई हमारा क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल आएगा। सामने क्या होगा सर, कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा। तो यहां पर कोई न्यूक्लियोफाइल लेते हैं। अब न्यूक्लियोफाइल के ऊपर माइनस लगा रहे हैं, इसका मतलब है कि इनके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा। अच्छा एक खास बात और, इस न्यूक्लियोफाइल के ऊपर जब हम लोग माइनस चार्ज लगा रहे हैं तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये न्यूट्रल के फॉर्म में भी आ जाते हैं, तो न्यूट्रल के फॉर्म में जब आते हैं तो वहां पे माइनस नहीं लगाते हैं, इसको ध्यान रखना है। तो अब क्या होगा, ये न्यूक्लियोफाइल आएगा यहां पर जुड़ेगा, किसके साथ में, इस कार्बन के साथ में जुड़ेगा। जब इस कार्बन के साथ में जुड़ेगा तो यहां से ये एक्स जो हमारा हैलोजन है ये क्या होगा, बाहर निकलेगा। तो एक्स माइनस के फॉर्म में बाहर निकल गया। अब क्या बचा, अब बचा कार्बन। कार्बन के साथ में क्या करेंगे, जहां पर एक्स लगा था वहां पे क्या लगाएंगे, वहां पर लगा देंगे हम लोग Nu, यानी न्यूक्लियोफाइल लगा देंगे तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल लग जाएगा और ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। और इसी reaction को बोलते हैं एसएन reaction. क्या बोला मैंने? इसी को एसएन reaction बोलते हैं। तो ये हमारा हो गया नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। अब ये जो एसएन reaction होता है दो प्रकार का होता है, एक एस एन वन होता है, दूसरा एस एन टू होता है। तो एसएन reaction कंप्लीट हो चुका है, समझ में आ गया किसे कहते हैं। जब न्यूक्लियोफाइल के द्वारा प्रतिस्थापन होता है, सब्स्टिट्यूशन होता है, तो उसे एसएन reaction कहते हैं। अब चलते हैं हम लोग एस एन वन और एस एन टू पे, यानी इसके टाइप्स पे चलेंगे। तो अब इसका टाइप्स किस तरीके से यहाँ पे डिस्कस करेंगे, सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो ये हम लोगों का हो गया। अब चलते हैं यहाँ पे types of SN reaction. SN reaction के टाइप्स के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहला ये जो एसएन reaction होता है ये होता है एस एन वन। अब एस एन वन का मतलब होता है, यहां पर क्या होता है, एस का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन, एन का मतलब होता है न्यूक्लियोफिलिक, फर्स्ट का मतलब होता है यूनिमॉलिक्यूलर, यानी substitution, substitution, nucleophilic, nucleophilic unimolecular. क्या होता है? यूनिमॉलिक्यूलर होता है। तो अब इसको किस तरीके से डिस्कस करना है सर, सबसे पहले तो तुमको यह समझना पड़ेगा, यहां पर यह ध्यान से समझना कि यहां पर कुछ मैं इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। सबसे पहले इसमें जो हमारा ऑर्डर ऑफ reaction होता है, ऑर्डर जो होता है reaction का जो ऑर्डर होता है वो क्या होता है, एक होता है। मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है, मॉलिक्यूलरिटी भी इसमें क्या होता है सर, एक होता है। और जो reaction का रेट होता है, यानी reaction का जो रेट होता है, रेट ऑफ reaction, reaction का जो रेट होता है वो केवल डिपेंड करता है एल्काइल हैलाइड के कंसंट्रेशन पे। और जब यहां से ये प्रोपोर्शनैलिटी हटाते हैं तो यहां पर क्या होता है, आर ओ आर यानी रेट ऑफ reaction जो होगा वो हमारा हो जाएगा के, और यहां पर हो जाएगा आर एक्स पावर में हो जाएगा वन, तो इसलिए इसका मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और सबसे खास बात है कि ये क्या होता है, टू स्टेप reaction होता है। क्या होता है, टू स्टेप reaction होता है, टू स्टेप reaction होता है। क्या होता है, टू स्टेप reaction होता है। अगला खास बात क्या है कि इसमें कौन सा सॉल्वेंट काम करता है, तो सर यहां पर जो सॉल्वेंट काम करता है वो करता है पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट। कौन सा सॉल्वेंट काम करता है, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट इस reaction में काम करता है। तो सबसे बड़ी बात यह है। अभी पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट क्या होता है मैं अभी समझाने वाला हूं, सबसे पहले समझो। देखो ऑर्डर इस reaction में कितना होता है, एक होता है। मॉलिक्यूलरिटी कितना होता है, एक होता है, क्योंकि reaction में केवल एक ही मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है, इसलिए इसका मॉलिक्यूलरिटी क्या होगा, केवल एक होगा। अब इसके बाद इस reaction का रेट जो होता है केवल एल्काइल हैलाइड के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगा। तो यहां पर बेसिकली क्या होगा, पावर में वन लिखेंगे। ठीक, आगे ये reaction जो होता है टू स्टेप में होता है। पहले स्टेप में कार्बोकेटाइन बनता है, दूसरे स्टेप में न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। ये भी मैं करके बता दूंगा। सॉल्वेंट इसके लिए कौन सा प्रीफर करेंगे, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट। अब हम लोग आगे चलते हैं, इसमें पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट प्रीफर करेंगे। अब क्या यहां पे समझने वाले हैं, सबसे पहले reaction को समझते हैं। चलो बेटा देखो, ये हमारे पास क्या है, कोई एल्काइल हैलाइड है। सबसे पहला जो स्टेप होता है ये क्या है, स्टेप फर्स्ट है। सबसे पहले समझो, ये पहला स्टेप है। सबसे पहला स्टेप का मतलब है कि ये दो स्टेप में होता है, तो सबसे पहले स्टेप में क्या होगा, reaction धीरे धीरे होगा। तो सबसे पहले ये वाला बॉन्ड यहां से टूटेगा। जब ये बॉन्ड यहां से टूटेगा तो क्या होगा, जब ये बॉन्ड यहां से टूटेगा तो यहां से ये इस पे partial minus partial plus charge, तो यहां से x minus बाहर निकलेगा और यहां पर क्या बनेगा, आर पॉजिटिव, जिससे कहते हैं कार्बोकेटायन। क्या कहते हैं, कार्बोकेटायन कहते हैं। इसके बाद और ये जो reaction होता है ये बहुत ही स्लो होता है। स्लो का मतलब धीरे धीरे होता है। कार्बन जो हेलोजन बॉन्ड होता है वो पोलर तो होता ही है, लेकिन इनके बीच में कोवैलेंट बॉन्डिंग होता है। अब बॉन्डिंग कोवैलेंट है तो वो धीरे धीरे टूटता है। तो जब ये धीरे धीरे टूटेगा तो धीरे धीरे बाहर निकलेगा, तो इस reaction का जो रेट होगा वो क्या होगा, स्लो होगा। स्लो का मतलब धीरे धीरे होगा। जब धीरे धीरे होगा तो हम लोग डिटरमाइन कर सकते हैं कि कितने समय में हो रहा है, तो इसलिए इसी को आरडीएस कहते हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, मतलब हम इसके रेट को नाप सकते हैं। लेकिन सेकेंड स्टेप में यहां पर क्या होता है, जस्ट उल्टा हो जाएगा। कैसे, जरा समझते हैं। अब स्टेप सेकेंड में चलते हैं। स्टेप सेकेंड में क्या होगा, ये है कार्बोकेटायन जो बना था, यहां पर कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा। अब ये न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक करेगा और अटैक करने के बाद यहां पे क्या बना लेगा, R N U final product बना लेगा। और ये वाला जो स्टेप होता है बहुत ही फास्ट होता है। क्या होता है, फास्ट होता है। क्यों, यहां पर reaction दो आयन के बीच में हो रहा है, एक केटायन दूसरा एनायन। तो जब reaction आयंस के बीच में होता है तो वो बहुत ही फास्ट होता है। तो यानी ये सेकेंड स्टेप हमारा क्या है, आयनिक reaction है। एक बात और, यहां पर मैंने बताया था कि पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट पीपीएस लेते हैं, तो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट हम लोग क्या लेते हैं, इसको ब्रेक करने के लिए यूज करते हैं। अब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, ऐसा सॉल्वेंट जो पोलर तो होगा ही होगा, साथ ही साथ उसके पास एसिडिक हाइड्रोजन होगा। सर एसिडिक हाइड्रोजन क्या होता है, एसिडिक हाइड्रोजन का मतलब होता है जब हाइड्रोजन हमारा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जैसे कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन के साथ जुड़ा हो तो वो हाइड्रोजन हमारा एसिडिक हाइड्रोजन कहलाता है। तो सबसे बड़ी बात है पीपीएस हमारा सॉल्वेंट क्या हो सकता है, वाटर हो सकता है। वाटर जैसा कि हम लोगों को पता है ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये पोलर तो हो गया। पोलर का मतलब किसी भी मॉलिक्यूल में उसके एटम के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव चार्ज का एक साथ डेवलप होना पोलर कहलाता है। अब यहां पर ये जो हाइड्रोजन है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ में जुड़ा है, तो मतलब ये एसिडिक नेचर का होगा। इसके जगह पे हम लोग इथेनॉल ले सकते हैं, ये भी क्या होता है हमारा पीपीएस होता है। तो इस टाइप्स का अगर सॉल्वेंट हमको दिखेगा तो कहीं ना कहीं reaction हमारा SN1 को प्रीफर करेगा। तो इतना क्लियर होना चाहिए। ये ओवरऑल हम लोगों का क्या था, sn1 reaction होता है। अब ये sn1 reaction तुम लोगों का कंप्लीट हो गया। अब मैं sn1 reaction में थोड़ा सा स्टीरियो केमिस्ट्री लगाना चाहूंगा। स्टीरियो केमिस्ट्री लगा के कैसे sn1 reaction को समझेंगे, सबसे पहले इसको डिस्कस करते हैं। देखो स्टीरियो केमिस्ट्री लगा के कैसे समझेंगे, सबसे पहले तो यहां पर यह ध्यान देने वाली बात है, एक मिनट, हाँ ठीक है। अब स्टीरियो केमिस्ट्री कैसे लगता है sn1 reaction में, सबसे पहले उसको डिस्कस करते हैं। तो स्टीरियो केमिस्ट्री लगाने के लिए सबसे पहले यहां पर एक मैं कुछ लिखना चाहूंगा, जैसे मानो यहां पर यह है, देखो C H three, C H three, C H three, यहां पर बी आर लगा देते हैं। sn1 reaction में हम लोग चल रहे हैं, दो स्टेप में होता है। तो सबसे पहले यहां पर क्या करना है, पहला वाला स्टेप स्लो होता है, मैंने बताया था। आरडीएस होता है, आरडीएस का मतलब रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। तो इसमें क्या करना है, अपने आप को जरा ध्यान से समझेंगे हम लोग। तो यहां पर ये तो हो गया, तो अब इसमें क्या होगा, सबसे पहले ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा। यहाँ पे कौन सा बॉन्ड ब्रेक होगा, ये वाला। जब ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये इस पे शिफ्ट होगा, पार्शियल नेगेटिव, इस पे पार्शियल पॉजिटिव। तो यहां से क्या बाहर निकलेगा, बी आर माइनस। अब देखो जब बी आर माइनस यहां से बाहर निकलेगा तो फिर क्या बनेगा, यहां पे बनेगा कार्बोकेटायन। ये है बीच वाला कार्बन, बीच वाले कार्बन पे आएगा प्लस चार्ज, इसके साथ में तीन मिथाइल ग्रुप लगे हैं, तो इस तरीके से तीन मिथाइल ग्रुप ले लेंगे। ध्यान से बात को समझना, बड़ा ही इंपॉर्टेंट बात है। अब देखो ये वाला जो कार्बन था ये sp3 था और sp3 के साथ साथ में टेट्राहेड्रल था। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ओरिजिनल वाला बनाना चाहूं तो कुछ इस तरीके से बनेगा। जरा ध्यान से समझना कैसे टेट्राहेड्रल बनेगा। यहां पर कार्बन के साथ में Br लग जाएगा, एक मिथाइल ग्रुप यहां पे हो जाएगा और एक मिथाइल ग्रुप यहां पे कुछ इस तरीके से हो जाएगा और एक मिथाइल ग्रुप यहां पे हो जाएगा।
इस तरीके से देखो, इसका मतलब है कि ये दोनों बॉन्ड बोर्ड के प्लेन पे हैं। ये वाला जो बॉन्ड है बोर्ड के क्या है, यहां पर ये वाला जो बॉन्ड है ये हमारा सॉलिड बॉन्ड है, और जो सॉलिड बॉन्ड है यहां पर सीधे सीधे दिख रहा है कि ये बोर्ड के बाहर है, जो डैश बॉन्ड है ये बोर्ड के अंदर है। तो ये टेट्राहेड्रल है। तो जब टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है ना, तो इस केस में क्या होता है कि ये मॉलिक्यूल प्लेनर नहीं होता है। ये जो यहां पर लिखा गया ये प्लेनर नहीं है, लेकिन जब यहां से लिविंग ग्रुप यानी बी आर माइनस बाहर निकलेगा तो यहां पर ये जो बनने वाला स्पीसीज होगा जो कि कार्बोकेटायन है, ये कैसा हो जाएगा, प्लेनर हो जाएगा। क्यों प्लेनर होगा जरा ध्यान से समझना, क्योंकि यहां पर कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो जाएगा और sp2 के साथ में यहां पर बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का होता है, तो कहीं ना कहीं ये क्या हो जाता है, प्लेनर हो जाता है। और जब ये प्लेनर हो चुका है तो इसमें क्या होगा, जो अपना न्यूक्लियोफाइल आएगा वो आगे से भी अटैक करेगा, पीछे से भी अटैक करेगा। तो आगे और पीछे यानी बैक और फ्रंट साइड दोनों साइड से अटैक करने के कारण इसमें जो प्रोडक्ट बनता है वो दो प्रकार का बनता है, एक डी बनेगा, दूसरा एल बनेगा, जिसे रेसमिक मिक्सचर कहते हैं। कुछ कुछ चीजें यहां पर तुमको ध्यान देना पड़ेगा। तो देखो ये जैसे अपना कार्बोकेटायन यहां पे है, यहां पर इस तरीके से, अब ये कार्बन के ऊपर प्लस चार्ज, अब यहां पे न्यूक्लियोफाइल लेके आते हैं। सपोज करो न्यूक्लियोफाइल यहां पे लेते हैं हम लोग, कौन सा, ये वाला न्यूक्लियोफाइल लेते हैं, OH माइनस। कौन सा लेंगे, OH माइनस लेंगे। चलो तो ये आया OH माइनस। अब OH माइनस के पास दो बात है, एक तो ये फ्रंट साइड से अटैक कर ले, एक तो ये बैक साइड से अटैक कर ले, तो दो प्रोडक्ट बन जाएंगे। अगर ये आगे से अटैक करेगा तो कुछ इस तरीके से, जहां से Br लगा था उसी साइड में OH लगा देंगे और यहां पर मिथाइल ग्रुप लगा देंगे, ठीक। और दूसरा क्या करेंगे, अगर ये पीछे से अटैक करेगा, जब पीछे से अटैक करेगा तो OH माइनस जस्ट इसके जहां पे Br लगा था, मैं तुमको दिखाता हूं जहां पे Br लगा था, कहां गया Br वाला, हाँ Br यहां पे लगा था। तो अगर Br वाले साइड में OH लगा रहे हो, जैसे मैंने देखो यहां पे लगाया है, यहां पर OH लगाया, अब इसके अपोजिट साइड में लगाने का मतलब क्या होगा, यहां पे ब्रोमीन है तो यहां पर OH लगा देते हैं, देखो कैसे लगेगा, तो कुछ इस तरीके से यहां पर हो जाएगा OH C Me, Me का मतलब मिथाइल होता है, मैंने बता रखा है Me, ये D हो गया, ये L हो गया, 50% ये बनेगा, 50% ये बनेगा, और इसी को क्या बोलते हैं, रेसमिक मिक्सचर बोलते हैं। इतना तुम लोगों को क्लियर हो गया होगा। और यही हमारा है टोटल sn1 reaction का कहानी। तो इस तरीके से sn1 reaction के बारे में डिस्कस करते हैं। ओवरऑल ये sn1 reaction था। अब sn1 reaction के लिए जरा जो haloalkane होते हैं उनके डिग्री के बारे में समझ लेते हैं। देखो किस तरीके से यहाँ पे होगा। ये हमारा है, यहां पर सबसे पहले इसको बनाते हैं अच्छे से, आर सी एच एच, यहां पर ये क्या है एक्स, यहां पर क्या है आर आर एच, यहां पर क्या है एक्स, यहां पर हो जाएगा आर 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 एक्स हो जाएगा। अब अगर हम इसमें डिस्कस करें थोड़ा सा यहां पर कुछ एक्स्ट्रा चीज, जैसे ये वन डिग्री haloalkane है, ये टू डिग्री haloalkane है, हम लोगों ने सब पढ़ रखा है, ये थ्री डिग्री haloalkane है, यहां पर one degree haloalkane, two degree haloalkane, three degree haloalkane. अब इसमें सर ये बताओ कौन सा haloalkane सबसे फास्ट SN1 reaction को देगा, कौन सा haloalkane सबसे फास्ट SN1 reaction को देगा? तो जहां पर बनने वाला कार्बोकेटायन होगा स्टेबल ज्यादा, वही हमारा इसको फास्ट देगा। तो यहां पर तीन डिग्री haloalkane दिख रहा है, अगर तुम इस बॉन्ड को तोड़ोगे तो यहां पर थ्री डिग्री कार्बोकेटायन डेवलप होगा, और थ्री डिग्री कार्बोकेटायन अगर डेवलप होगा तो ये हमारा क्या होगा, SN1 reaction को क्या करेगा, फास्ट देगा। यहां से टू डिग्री बनेगा, यहां से वन डिग्री बनेगा, तो वन डिग्री तो देगा ही नहीं SN1 reaction को, क्योंकि यहां तो ये बनने वाला कार्बोकेटायन एकदम ही अनस्टेबल होगा। तो अगर हम रेट लिखें तो मिथाइल हैलाइड हमारा सबसे पीछे आ जाएगा। यहां पर तो समझ लो कि आ, हम कुछ कह ही नहीं सकते, यहां पर तो केवल हाइड्रोजन ही लगा रहेगा, उतना ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटायन बन ही नहीं पाएगा, तो इसका रेट कम हो जाएगा। इससे ज्यादा रेट किसका होगा, वन डिग्री haloalkane का। अब इससे ज्यादा रेट किसका होगा, are to C H x का। इससे ज्यादा रेट किसका होगा, आर थ्री सी एक्स का। तो ये हमारा SN1 reaction के लिए क्या होगा, इनका रेट होगा। क्या होगा, SN1 reaction के लिए क्या होगा, इनका रेट होगा कि कौन इसमें फास्ट देगा। तो यहां पर जो फास्ट देने वाले हैं यही हमारे होंगे। तो यहां पर इस तरीके से SN1 reaction का स्टीरियो केमिस्ट्री भी डेवलप होता है। तो हालांकि हम लोगों ने SN1 reaction सीख लिया, SN1 reaction के साथ साथ हम लोगों ने यह भी सीख लिया कि इसमें स्टीरियो केमिस्ट्री को कैसे अप्लाई करते हैं। अब अपने एग्जाम में अगर SN1 reaction SN2 reaction में डिफरेंस भी आ जाता है बोर्ड लेवल पे, तो हम लोग आसानी से लिख सकते हैं। कैसे लिख लेंगे, लिखने का तरीका होगा कि जैसे मैंने कुछ शुरू में ही बताया था, एक बार दिखा देता हूं। यहां पर सबसे पहले चलते हैं SN1 reaction में पूरा नाम, ठीक है, एक तरफ SN1 reaction में पूरा नाम हो जाएगा, order, molecularity, rate of reaction. फिर इसके बाद दो स्टेप में होता है, पहले में कार्बोकेटायन बनता है, दूसरे में न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। फिर इसके बाद इसमें पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट का क्या करते हैं, यूज करते हैं। पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट मैंने यहाँ बता दिया। अब इसमें बनने वाला जो इंटरमीडिएट होता है वो क्या होता है, कार्बोकेटायन होता है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसमें डिफरेंस लिखने के काम आएंगे। फिर हम लोगों ने SN1 reaction के स्टीरियो केमिस्ट्री के बारे में भी डिस्कस किया, कुछ इस तरीके से SN1 reaction का स्टीरियो केमिस्ट्री होता है।
अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे? अब हम लोग बात करेंगे SN2 reaction के बारे में। तो SN2 reaction के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में। इसका नोट्स बनाइए, इसको अच्छे से याद रखिए, पढ़िए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।